तो welcome back to my channel short trade और आज हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जो इक्कीस सौ रुपए से भी ज़्यादा का जिसका प्राइस था और आज की डेट में वो स्टॉक इतना गिर चुका है कि सिर्फ डेढ़ सौ रुपये के लेवल पर मिल रहा है। काफ़ी सारे लोग सोचेंगे कि भैया बड़े डिस्काउंट में मिल रहा है, बाय कर लेना चाहिए, बट एक छोटी सी प्रॉब्लम है, एक नेगेटिव न्यूज़ है। अगर आपके साथ मैं यहाँ पर कंपनी की नेगेटिव न्यूज़ शेयर करूंगा, अभी आप देखिएगा। सबसे पहले स्टॉक का नाम जान लीजिएगा। स्टॉक का नाम है reliance infrastructure. भाई अनिल अंबानी की कंपनियां दिवालिया हो चुकी हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है, उसमें से एक reliance infrastructure भी है। अब इसमें एक बोर्ड मीटिंग से रिलेटेड एक न्यूज़ निकल कर आ रही है और पिछले कुछ दिनों से स्टॉक का प्राइस नीचे भी जा रहा है। तो अब ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, पहले एक बार आप न्यूज़ देखिएगा, उसके बाद हम आगे देखेंगे कि स्टॉक में क्या हो सकता है। टेक्निकल चार्ट भी चेक करने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। और कम्युनिटी में डेली दो पोस्ट करता हूं, तो आप अपना ओपिनियन यहां पर जरूर से शेयर करें, आपका जो भी ओपिनियन। जैसे मैंने लास्ट जो है यहाँ पर कम्युनिटी में पोस्ट की है, सेबी का असली लोगो कौन सा है, आपको क्या लगता है आप कमेंट कीजिए। अगर आपको नहीं पता है तो भी आप यहाँ पर अपना ओपिनियन शेयर कीजिए, बाकी आपको पिन कमेंट में आंसर मिल जाएगा। ठीक है, अभी जो हम बात करें वो करें reliance infra की। तो उससे पहले एक बात और बोलना चाहता हूँ, एवरी संडे रात को नौ बजे लाइव आता हूँ, आपके जो भी क्वेश्चन हम लाइव पर डिस्कस करेंगे, तो संडे नौ बजे लाइव पर रेडी रहिएगा। आज मामूली सी गिरावट है, इस चीज को छोड़ दीजिएगा, मैं एक दिन की गिरावट की बात ही नहीं कर रहा हूं। एक बार टेक्निकल चार्ट देखिएगा, स्टॉक एक सौ सत्तर रुपए के लेवल से अभी एक सौ तैंतालीस रुपए के लेवल पर आ चुका है, स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है। बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं हुई है पिछले कुछ दिनों में, लेकिन अगर आप इसका एक बार मैक्सिमम चार्ट देखेंगे, सॉरी मैक्सिमम चार्ट मैं आपको दिखा देता हूं उसका, तो ये देखिएगा यहां पर भाई स्टॉक ये देखो कहां तक था। इवन अगर मैं एग्जैक्ट बताऊं तो पच्चीस सौ रुपए तक भी गया था एक बार में ये, लेकिन इक्कीस सौ बाईस सौ रुपए के लेवल से स्टॉक कहां पर आ चुका है। और इस, इतना ही नहीं, स्टॉक बीस रुपए के लेवल तक जा चुका था, बीस से रुपए से सत्रह अट्ठारह पंद्रह रुपए के तक भी जा चुका था, उसके बाद स्टॉक दोबारा ऊपर गया है। अब न्यूज क्या है, पहले न्यूज देखते हैं, उसके बाद हम टेक्निकल चार्ट पर वापस आएंगे। न्यूज देखिएगा आप, इक्कीस सौ तेईस रुपए से टूटकर एक सौ छियालीस पर आया शेयर, बोर्ड मीटिंग से पहले सुस्त पड़ गया भाव। ये जो कंटिन्यू गिरावट देखने को मिली है ना मैं पिछले कुछ टाइम से, अगर आपके पास स्टॉक है तो आप, आपके लिए तो स्पेशली ये न्यूज है ही, लेकिन अगर आप बाय करने की सोच रहे हैं तो भी आप देख लीजिएगा। पच्चीस मई को reliance infrastructure की बोर्ड मीटिंग होने वाली है। मीटिंग से पहले नौ मई जो है पहले निर्धारित की गई थी, पहले नौ मई को मीटिंग होनी थी, बट अभी उन्होंने डेट बढ़ाकर पच्चीस मई कर दी है। लेकिन बाद में इसमें बदलाव किया गया था। जो क्वार्टर रिजल्ट है जनवरी से मार्च का, मार्च क्वार्टर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का, उसका रिजल्ट यहां पर जो है आएगा। अब रिजल्ट कैसा आएगा वो तो नहीं पता है, लेकिन बीते पिछले कुछ सालों से रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन अनिल अंबानी की ज़्यादातर कंपनी दिवाला प्रक्रिया से गुजरी, जो कि हम पहले जान चुके हैं, और उसका इंपैक्ट स्टॉक्स पर पड़ा है। आप रिलायंस पावर देख लो, रिलायंस कम्युनिकेशन देख लो, reliance infrastructure देख लो, सबके स्टॉक्स आप देख लो कितनी बुरी तरीके से टूटे हैं, हम सब लोग जानते हैं। इवन रिलायंस पावर तो penny stock बन चुका है, ये तो फिर भी चलो डेढ़ सौ के लेवल पर चल रहा है, बीस रुपए से दोबारा बढ़ गया। तो अब यहां पर आप देखेंगे इस स्टॉक ने सेंसेक्स के मुकाबले पिछले तीन साल में लगभग लगभग साढ़े सात सौ परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के दिया है। ये एक अच्छी चीज है। वहीं पर दो साल में इसने एक सौ सत्तर परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया और एक साल में लगभग लगभग पचास परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के दिया है। मतलब अगर हम पिछले तीन सालों का डेटा देखें तो तीन सालों में इस कंपनी ने कमाल का रिटर्न निकाल के दिया है। पिछले एक महीने से शेयरों में गिरावट देखने को मिल रही है। अगर हम लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें, क्वार्टर उसकी, तो जब ये लास्ट ट्रेडिंग डे पर आप यहाँ पर देख सकते हैं तो एक सौ रुपए के आसपास बंद हुआ था, उसके बाद दोबारा गिरा ये और आज फिर दोबारा गिर गया है। एक दिन पहले मुकाबले में एक प्रतिशत की गिरावट आई थी। 2008 में ये कंपनी का प्राइस जो है वो इक्कीस सौ रुपए पर था और आज 2023 में स्टॉक डेढ़ सौ रुपए के भी नीचे चल रहा है। अब ये 25 मई को जो मीटिंग होने वाली है, अब इस मीटिंग में अगर ये रिजल्ट इसका थोड़ा सा भी बेहतर आने की उम्मीद हमें नजर आती है, ठीक है, तो शायद इस स्टॉक में तेजी देखने को मिलेगी। इसके अलावा बीते सप्ताह सुप्रीम कोर्ट ने अनिल अंबानी के reliance infra के पक्ष में एक अहम फैसला सुनाया था। ये रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के जो स्टॉक शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए एक अच्छी न्यूज है, उनके पक्ष में सुनाया गया था, ठीक है। जो इंफ्रा की आपूर्ति की गई बिजली का बकाया राशि को भुगतान न करने के विवाद में गोवा सरकार के खिलाफ जीत मिली है रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को। अब गोवा सरकार reliance infra को 278 करोड़ रुपए चुकाने होंगे, ठीक है, reliance infra को। तो ये एक अच्छी न्यूज है, बट नेगेटिव क्या है? नेगेटिव ये है कि भाई स्टॉक देखो थोड़ा सा पिछले कुछ दिनों से वही 170 से 143 तक आ चुका है। अब अगर आपके पास स्टॉक है तो अगर मैं यहां पर स्क्रीनर देखता हूं, क्योंकि देखो भाई एक्चुअल में क्या है सच, रिजल्ट कैसा आएगा ये कोई भी नहीं बता सकता है। तो reliance infra का अगर मैं यहां पर रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का अगर हम इसके यहां पर प्रोज देखते हैं तो यहां पर नजर नहीं आ रहा है, तो भाई उम्मीद नहीं है, पता नहीं रिजल्ट कैसा है। अगर इसका रिजल्ट अच्छा आता है तो डेफिनेटली इस स्टॉक में आपको एक तेजी देखने को मिलेगी 25 मई के बाद से। तो आप अगर चाहें तो एक छोटा सा, बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा अमाउंट इस स्टॉक में लगा के रख सकते हैं और आपको 20, 30, 40 रुपए शॉर्ट टर्म में मिल जाएगा और उसे निकल लेकर आप निकल सकते हैं, एग्जिट हो सकते हैं। बट बहुत रिस्की कंपनी है, बट पिछले तीन सालों से इसने अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, तो उस हिसाब से आप चाहें तो उसमें छोटा सा पैसा लगा के रख सकते हैं, बट रिस्की है। हाँ, अगर रिजल्ट खराब आया तो देखो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, स्टॉक और नीचे आ सकता है, फिर स्टॉक सौ रुपए के लेवल तक भी आ सकता है। अब आएगा कि नहीं आएगा वो तो टाइम बताएगा, आपको क्या लगता है आप कॉमेंट करके बताइएगा। बाकी स्टॉक की परफॉर्मेंस ऑल टाइम की आप देख ही चुके हैं, यहां पर हमें कैसी नजर आ रही है। तो भाई अब जो मेन यहां पर जो हमें नजर आ रहा है वो सिर्फ एक ही बात नजर आ रही है, अगर रिजल्ट के ऊपर डिपेंड करता है, अगर रिजल्ट थोड़ा सा भी बेटर आया तो बिल्कुल ये स्टॉक रिकवर कर जाएगा, अगर नहीं आया तो स्टॉक सौ रुपए के लेवल तक चला जाएगा। तो अब अगर आपके पास स्टॉक है तो आप इसमें बने रह सकते हैं, जब वेट कीजिएगा क्वार्टर रिजल्ट का। और अगर आपको लगता है कि रिजल्ट अच्छा आने की उम्मीद है तो बिल्कुल एक अच्छा मौका है, आप इस स्टॉक को buy कर सकते हैं। बीस, तीस, चालीस रुपए प्रति शेयर का आपको डेफिनेटली आराम से जो है प्रॉफिट मिल जाएगा, बट अगर रिजल्ट अच्छा आता है। बट वहीं पर अगर खराब आया तो आप लोग जानते हैं क्या होगा। अब आपको क्या लगता है, आपका क्या ओपिनियन है या आपका कोई डाउट कोई क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मुझे एक चीज और बताइएगा आप लोग कमेंट करके, इक्कीस सौ रुपए से डेढ़ सौ रुपए पर आ चुका है तो क्या ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है या फिर इस स्टॉक से दूर रहने का टाइम है? क्योंकि पिछले तीन साल में बहुत कमाल का रिटर्न निकाल के दिया साढ़े सात सौ परसेंट का। उस हिसाब से आपको क्या लगता है आप कमेंट करके बताइएगा। बाकी इस तरह की डेली बेस पर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। चाहे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ट्रेडर हाइफन लकी सेवन, यहाँ पर आपको यूजर नेम नजर आ रहा होगा, इंस्टाग्राम पे जाकर सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। वहां पर आपको कुछ भी क्वेश्चन होगा आप डीएम कर सकते हैं, वहां पर भी अब मैं अपडेट जो एक्टिव होने वाला हूं, कभी-कभी वहां पर पोस्ट करता हूं, बट अब मे बी नेक्स्ट वीक से डेली अपडेट वहां पर आपको मिलने वाली है। और बाकी सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा। मिलते हैं फिर से इसी तरह की एक ज़बरदस्त जानकारी के साथ। जय हिंद।